तो आज का जो टॉपिक है वो आज से 20 साल पहले काफी एक इमोशनल और काफी सेंसेशनल टॉपिक था अब तो बहुत बात काफी पुरानी हो चुकी है लेकिन उस पर कुछ बात करना चाह रहे हैं Kundu Toi WeChat अजय के संचरी आज शूची में तो र commander लोक्तिलू तो है टो काफी सब्सक्राइबर, कि स्बस्क्राइबर केहिए न कोई है तो आज एन अजी है Genesis सेकंड और थर्ड टेस्ट में सेंचरी बनाया है किसी को यह रिकार्ड तोड़ने के लिए फिर्स्ट फोर टेस्ट मैचेज में सेंचरी बनाना होगा जिच सीम्स तो भी हाइली हाइली अनलाइकली और वेरी थिन शाई हम्बल सॉफ्ट स्पोकेन यंग मैं फ्रॉम जो की 21 साल का था जब वो इंडियाटी में था और आते ही उसने संसेशन कर दिया यह तीन संचरी बना के और इसके बारे में जो निवस आई की वो अपने ग्रांट फादर से इंस्पाइड था और वाइल इस टेस्ट्स वेर ओन एंग इस ग्रांट फादर एक्सपाइड तो and his humble background and all that and you know the Indian Cricket fan fell in love with Azharuddin because you know he let his bat do the talking and his batting style is a unique style माष्य के वी लुए जिसके थ्रेज वो मैं चाहिबा का ुए थ्रेया जिसक ता शुए बखने कर लिक पीड क्या चाहिए भूकक टूल कर चाहिए और का चरवा थे लुक थ युए थे सब्यागर प्र ला बा के टो ड्रवड इंडियन फैंस जो है क्रिकेट फैंस दे जस लब दाजरुदीन and you know he from time to time वो एक से एक इनिंग भी खेलता रहा बीच में तोड़ा ओट फॉर्म भीवा लेकिन तो उसका जो इमेश था कि एक बंदा जो कि एक lower lower mid class middle class background Hyderabad Hyderabad से बहुजादा क्रिकेटर्स भी नहीं हुए इंडिया के वहां से आया और at the top level he's doing so well such so well behaved very shy self-effacing so the country was in love with Azuruddin and you know he उसका जो होल मैनरिजम था and he was a brilliant fielder as well तो सब लोग इसको अज्यू भाई के नाम से प्यार से बिलाते थे तो 1990 में surprisingly he was made the captain of India क्योंकि उस ताइम में Shrikant took India to Pakistan in 1989 और उस ताइम में पाकिस्तान सेरीज में in fact लग रहा था कि he'll be out of the team लेकिन Raman Lamba I guess was injured in the first match and Azuruddin played and he then made some good scores and then he came back in form and eventually in the next series he was made the captain surprisingly तो और captaincy material उसमें लग नहीं रहा था क्योंकि वो बड़ा ही he was not extrovert he was not a you know very shy man of very few words तो captaincy के लिए suitable लग नहीं रहा था लेकिन somehow he turned out to be quite a good captain मतलब इंडिया के बाहर दो उतना नहीं जीता लेकिन इंडिया में काफी series जीता and then many one day tournaments भी जीता तो ठीक्ता captaincy कर लिया उसने और so 1990 से वो captain मना और काफी चारपाइब साल captain रहा तिल तेंडुलकर उसमेड थे captain and then तेंडुलकर गेव अप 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 अपन सी and all that तो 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 तिल इन 1990 प्लेड वन और ग्रेटेस्ट इनिंग्स of all times जब लॉड्स में उसने century बनाया 121 और उसके बाद कई इनिंग्स खेला उसने केप टाउन में and so he kept on you know showing his style and the wrist work and all that one day में भी काफी सक्सूस्फुल तो अभी तक अजुरुदीन वस लाइक you know the the man people loved but slowly उसमें changes आना शुरू हो गया था क्योंकि सबसे बहले तो उसने अपनी जो वाइव ती नौरीन जो I think there were two kids as well and he divorced her which was quite a surprise given the background he came from and the traditional family and all that तो उसको डिवोस करके and then उसकी नुस आने लगी अफेर with Sangeetha Bijlani जो की एक Bollywood heroine थी not a very you know top heroine but थी वो उसका पहले affair Salman Khan के साथ था तो यह सारी news आने लगी यह भी एक बहुत बड़ा surprise था कि Azharuddin having an affair with a Bollywood heroine and then slowly उसका जो है dressing and all वो सब भी change होने लगा he started wearing Gucci Armani suits and very expensive watches and you know style जो की पहले उसका image था कि बड़ा simple बंदा है humble है तो यह सारा कुछ चेंज होना शुरू हुआ और थोड़ा assertive भी हो कि चलो assertive तो उसको होना चीए था क्योंकि था क्योंकि था क्योंकि था क्योंकि था तो तो यह सब चेंज दिखने लगा और फिर जब 2000 में अजरुदीन प्लेड इस 99 टेस्ट मैच अगेंस साथ आफरिका यह वस नॉट दे कैटन अट ताइम और उसने उस 99 टेस्ट मैच में भी संचरी बनाया था उसके बाद Hansi Kronia scandal, match fixing scandal वो इंडियन डेली पुलीस ने ख्पोज किया क्योंकि वो Hansi Kronia का फोन ताप कर रहे थे और कई पूकी का फोन टाप कर रहे थे तो इस से पता चला कि Hansi Kronia was, you know, in conjunction of the bookies was fixing some matches along with some other players Hansi Kronia was the captain of South Africa और उसका भी इमेच था कि he's a very upright guy very you know honest, upright so that came as a huge shock also for the cricket lovers कि हैंसी क्रोणिया इसा कैसे कर सकता है और हैंसी क्रोणिया ने जब उसका इंटरोगेशन हुआ तो उसने बताया कि जो बुकी था I think Mukesh Khanna or something so he was introduced to the bookie by Azharuddin in India so that opened a Pandora's box फिर Azharuddin पे investigation शुरू हो गया बाद में CBI ने भी investigation किया तो उसमें कई चीज़ निकल के आई के कुछ तो dealings इस तरह की मतलब Azharuddin कई लोगों का नाम आने लगा Azharuddin, Ajay Jadeja Ajay Sharma Manoj Prabhakar Nayan Mongia और कुछ matches भी scanner में आने लगे ये दो थीन मैच्ट one or two of them in Sharjah and Sharjah as we know is you know वहां पे काफी बेटिंगा पहले से भी आया है और पाकिस्तान टीम के बारे में भी ये सबाया है तो काफी इंवेस्टिगेशन हुआ and then you know Azharuddin and all these people were denying it but then they were confronted with various some evidence that किसी के लिए कुछी ने गाड़ी खरीद के दे दिया या वाच खरीद के दे दिया या कुछ और खरीद के दे दिया इन लोगों को तो ये सब काफी मतलब evidence सामने आया now अब किसी ने किसी को खरीद के दे दिया तो उसने match fix किया इसका evidence निकालना बहुत ही मुश्किल है कि आपको अगर run out हो गया तो you can't say that it was deliberate it is very difficult क्योंकि उसके दिल में क्या है तो पकड़ना बहुत मुश्किल है ना unless कि आप बिल्कुल कोई phone tap में कोई clearly बोल दे कि हम ये करनी जा रहे हैं जैसा कि 2010 में वो पाकिस्तान का जो spot fixing हुआ ता तो match fixing spot fixing को पकड़ना with evidence is very very difficult and then prove it in court is next to impossible तो खैर based on the evidence Azharuddin was banned for life and I think Ajay Sharma Ajay Sharma was also banned for life Ajay Jadija was banned for five years I think और शायद प्रभाकर was also banned मोंगिया I guess as well तो उसके बाद क्या हुआ कि Azharuddin उसको deny करता था वो लेकिन कभी भी खुल के नहीं होता था कि actually हुआ क्या मतलब अगर if he had not done it then he should have said it with lot more force के ओ ये बाद कोट में केस है and then you know he actually took it to court and he said कोट का फैसला आने दीजिये तो तो क्या होता है कि देखिए एक बार आप इतने बड़े आदमी प्यालिगेशन लग गया तो फिर वो पब्लिक में परसेप्शन तो होई गया कि ये कुछ तो है गड़वड और जिस तरह का सब सामने आई थी बाद उससे भी लग रहा था कुछ तो गड़वड है लेकिन अगर अगर अजरुदीन को ऐसा लगता था कि वह इन्नोसेंट है तो उसको और वह तो फोर्सफिली ये बात बोलने चाहिए थी उसने कभी ये बोला नहीं बहुत फोर्सफिली वो बोलता रहा कि कोड का आने दीजिए कोड का फैसला आने दीजिए और जब अनरप देश को डिस्मिस कर दिया जो लाइफटाइम बैन थाउस पे but then that might be because of lack of evidence तो ये कहना मुश्किल है कि there was nothing or Dedis he was totally innocent it is very difficult to prove himself innocent now but just because for many years he did not deny it very strongly that did a lot of damage to his reputation so from being a person who was deeply loved by the nation and by the cricket lovers in India he became a man who was hated by the cricket lovers and then eventually कई साल दब कोटकेश चला तो from love to hate to it became pity and indifference slowly तो बाद में तो उस पर फिल्म भी बनी है हमने फिल्म देखी नहीं है लेकिन उसमें भी कुछ गोल मटोल करके बात को इन लोगाने रफा दफा कर दिया है शायद जैसा कि हमने रिवीव पड़ा था तो कोट ने उसको बन को इलीगल साबित करतिया है एलीगल करतिया है लेगल करतिया है लेगल करतिया है and now he is Telangana Cricket Association का वो शायद है he is chairman or something whatever and he is kind of because the ban is now revoked तो वो कही चीज में अब पार्टिस्पेट भी करता है जैसे कि टीवी में discussions में and he comes as you know expert and all that लेकिन वो तो टेंट जो उस पर लग गया दाग वो तो कभी नहीं जाएगा और इसके पीछे क्या सचाई है तो भाई खुदा ही जानता है लेकिन कुछ तो गड़वर था इसमें तो कोई डाउट ने है क्योंकि उसका जब वे हिस लाइस्टाइल चेंज और हम जब विप्रो हैदरवाद में काम करते थे तो एक दिन रिसेप्शन पर जब ऑफिस से निकल रहते पांच साड़े-पांच वजे शाम में तो देखने रिसेप्शन पर के जस्ट रिसेप्शन के बाहर एक मर्सिडीज आकर रुखती है क्योंकि वहां अंदर गाड़ी लाना मनाता है वे प्रो कैंपस में तो आइथाट कि ज़रूर कोई सेलिप्रिटी या कोई वी आईपी है तो देखते हैं कि उससे निकलता है अजरुदीन और संगीता बिजलान अर उस ताम में एक रुखते हैं तो बन्दा को तो आईब शब बहुत ही ता है और सेखते हैं और संगीता बिजलानी को सथाट पता चला कि इन लोगों एक जिम खोला है एथरभाद में और सेखते हैं तो श्यरुदीन को उस्टेक में परूमाजने के सक्काशने दो असे इ ख्लोस.... अज एंड ही वह र्षी फीलडर बेस्लिडर इंटरनेशनली पहुत ही जबर्दस फीलडर था अजरुदीन what a talented player and what a stylish batsman, one of a kind so it's very sad that this all happened and that it was a mistake in his life, this is also a tragedy that his son was a bike that was a racing bike he met with an accident and he died when he was only 18 or 19 so such a sad and such a tragic thing to happen to someone but Azuruddin Samau is a very different kind of guy, he takes everything in his stride later on he actually, there was a divorce with Sangeeta Bijlani as well and ek jawaan beta ka deth hona but he has taken all this in his stride and he is still in a manner and everything he still seems to be very humble and you know a down-to-earth guy but then, he will have to live with this stigma for life okay then, if you like my vlogs, please like, subscribe, share, bye bye you